अररिया लोकसभा उपचुनाब का चुनावी रंजाड़ी है कुछी घंटों में चुनाबी नतीजे आने वाली है ऐसे में देखना दिल्चस्प होगा महागटमन की तरब से सर्फराज आलम वहीं इंडिये के तरब से परदीब सी चुनावी मैदान में हैं और सीधे टकड इन दोनों के बीच है तमाम राजनीतिक पार्टियां के बीच गहमा गहमी बनी हुई है लेकिन बयान देने में लोग अभी मुकर रहे हैं लेकिन कुछी चणों में ये फैसला आने वाला है हलाकि तसमर अद्दीन के निधन्स के बाद जो ये सीट खाली हुई थी सरफराज आलम उनके पुत्र हैं क्या इमोशनल फाइदा इनको मिल पाएगा ये देखना दिल्चस्प होगा फिल्हाल लोगों में ये रोस बनी हुई है कि ये चुनावी नतीजे का क्या फैसला आने वाला है देखे मैं आपको बता दू कि जहानावाद के नतीजे बस कुछी चनों में आने वाले हैं अगर बात करे हुआ हैं अगर बात करे हुआ हैं अपर एंडिये और महागटवंदन उमिदवारों के बीच में सुरू में लग रहा था कि काटे की टकर होगी लेकिन बिल्कुल उस बीच का जो ये अंतर है वो काफी बहुत बरा अंतर है इतना बरा अंतर है कि उसको पीछा कर पारना जो है अभीराम सर्मा के लिए बरा मुश्किल होगा बस कुछी चनों का इंतिजार है लोगों को कि बस इसके नतीजे जैसे ही आएंगे आप देखेंगे कि हाँ जीत का ज पिहार में होने वाले उप्चुनाओ खले कमत गन्ना का दोर जारी है और अब हम बात करते हैं भववा की जहां से रिंकी पांडे सुवच से लगतार बड़त बनाई हुई है और ऐसे संबाबना जताई जा रही है कि वो उनके जीत पकी है चुकि अररिया और भववा सीट स वहां से मतलब आगे चल रही है और कॉंग्रेस के शंभू पठेल लगातार पीछे एक बार भी नहीं बढ़त नहीं बनाई है और यहां तक लगता है कि चुनाओ के नितिजह में रिंकी पांडे बाजी मार सकती है